प्राणी भजले सीताराम काम तेरे कोई नयावेगो तुम चायते हो कि भगवान की नजर तुम पर रहे बोलो ना कि रामर की कंस की किसकी चायते हो तो क्या करो दूसरों की मदद करना प्रारंब करो परोपकारी वनो कल की कथा में हम आप सबने सुना भगवान मिथ्रा नगर घूमने गए दोनों भाई कौन-कौन लक्षमण जी और राम जी का भया सबने दर्सन किये राम जी के याद रखना राम जी किस नगर में गए मिथला जनकपुरी चाय वहीं क्यों गए बगवान क्योंकि वो भकती की नगरी है जान की जी है भकती उस नगरी में राम जी ब्रह्मन किये बापस गुरु जी के पास आए जैसे ही बापस आए तो भगवान ने प्रणाम किया गुर्देव को संध्या बंदन होई रात्री काल हो गई जब रात्री हो गई तो रात्री के समय भगवान और लक्ष्मन जी राम जी और लक्ष्मन जी अपने गुर्देव के चरन चापने लगे सेवा करने लगे बार बार चरनों की सेवा करते हैं याद रखना मेरे माई बाप जो पुत्र अपने पिता की सेवा करता है जो सिस अपने गुरू की सेवा करता है जो पतनी अपने पती की सेवा करती है वो जिंदगी में परम सुख बाते है लेकिन आज के जमाने में पैर नहीं दबाए जाते है लगता है कब ये सो जाए तो इसका गलू दबा दिया जाए हाँ, पहले का जमाना था खूप चरणों की सेवा करते थे लोग अब आज का जमाना न बड़ा उल्टा हो गया आज कल लोग इतने बनावटी हो गए, इतने बहाने बाज हो गए हमारे कई छेला हमको ही बहाना बना देते बहुत बहाद, बहुत बहाद आज कल बहाने बाज लोग जादा हो गए बहाने बाजों की पूछो मन गुजुरात का चंगीलाल ये भी कम बहाने बाज नहीं था इतना बहाने बाज चंगीलाल आदमी साधारन थोड़ी है हमारा चेला एक बार चंगीलाल के पिता ने कहा देख मच्छर भन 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 कर रहे हैं ज़रा मौर्टीन तो चालू कर जी पिता जी उसने मच्छरों को मारने के लिए मौर्टीन एक वो होता ना वो पटपटपट उसमें वो क्या बोलते उसको करेंट वाला अब जो भी हो एक दो तो मार दी अब फिर वो थंडियों का टेम तो फिर सो गया बाप ने फिर जगाया तुने मच्छर नहीं मारे पिता जी मारे तो है अगर मारे होते तो ये गुन गुनाते हुए मच्छर क्यूं आ रहे है गीत गाते हुए अब बहाना देखना बोला पिता जी जब मैं मच्छर मार रहा था ना तब जो है दो बड़े बड़े मच्छर मर गए उसमें क्या बात है फर यह आए क्यूं यह गुन-गुना क्यूं रहे दरसल उसकी विद्वा पत्नियां रोने आई है मच्छर तो मर गए है यह जो गुन-गुना रही है न यह उसकी पत्नियां है लोगाई' बाप भी बड़ा उचा, बाप तो बाप होता है, बाप बोला ये वता इसकी लुगाई कितने थी, तेरा कहां से पता लगया तुझे कि ये लुगाई है, बोली ये जिसकार से रो रही ना लग रहा है कि वो मर गया ती रो रही, जो बहाने बाज होता ना वो कुछ भी बहाना बनाता, लेकिन धन्न blessing जीन्दगी में जिसने रामयन पढ़ ली न उसने जीना जीना सीख लिया पढ़ो रोज पढ़ो, पढ़ नहीं सकते सुनो एक बार सुनो दो बार सुनो, बार बार सुनो रामचरत मानस जिस दिन आप सुन लोगे और पड़ लोगे न अपनी जिंदिगी में आप मुश्कुराते रहोगे जिंदिगी जीने की कला सिखाती है रामा है बारे बारे मुनी आज्यादीनी रगुबर जाई सयन तब की बार बार गुर्दे उने आज्यादी राम जाओ सोजाओ राम जी गए नहीं जब बार बार कहा तब गए और आज के जमाने में तो लगता है कब गुरु जी कहे दें कि उठ जाओ हो गई रामा है पहले जब बार बार व्यक्ति को कहते थे तब वो एक बार बांता था ठीक है राम जी को कहा जाओ राम गुरु जी ने कहा सो जाओ राम जी आये गुरू जी सो गए अब राम जी लेटे तो लक्षमर जी राम जी के पैर दबाने लगी यह इक्रम देखना बड़ा प्यारा पहले दोनों भाई अपने गुरू जी के चरण दबा रहे थे लेकिन जब गुरू जी सो गए तो राम जी लेटे राम जी लेटे तो लक्षमान चापत चरन लखन उरिलाए सभय सप्रेम परम से चुपाए अब लक्षमान जी चरनों को दबाने लगे जब लक्षमान जी दबाने लगे तो राम जी अब लक्षमान जी को पुनी पुनी प्रभू कहे लक्षमन ओ लक्षमन बहिया लक्षमन पुनी पुनी बार बार फिर से पुनी पुनी प्रभु कहें सोबं ताता पोड़े धरी उरे पदे जले जाओ आप जाओ सोजाओ लक्षमन जी की सेन जिन्दगी में अपने स्रेष्ट भाता बड़े भाई के पृति कितना उदार होना है रामेड पढ़ो सीखो लक्षमन जी बड़े भाई के कहने पर सोतो रहे पर कोई अलग कमरे में नहीं रामजी के चरण अपने हिदय पर रख कर चरणों के समीप सो गए लेट गए रामेड पढ़ियेगा रामेड में इतनी गूरता है भाईया इतनी गूरता है रामेड की एक एक चौपाई न गदगता से भरी है लक्षमन जी राम जी के चरणों को हिदय पर रख कर सोई पहले नंबर कौन सोया गुरू जी फिर कौन सोय राम जी सबसे बाद में कौन सोया लक्षमन जी लेकर अभी सुनिएगा उठे लखनों निसी बिकत सुनी आरोने सिखा सुनी कांप प्राता काल हुआ मुर्गे ने बांग दी पहले अलारम मुर्गा होता था अब घड़ियां होती है जैसे ही मुर्गा ने बांग दी तो सबसे पहले गुरू जी सोई फिर राम जी फिर लक्षमर जी लेकिन मुर्गा की बांग सुनकर सबसे पहले लक्षमर जी जागे सेवक वही है जो स्वामी के पहले तयार हो जाए सिस्ट वही है जो गुरू से पहले काम करने को आतुर हो जाए पुत्र वही है जो पिता के पहले तयार होकर के सेवा करने लगे पत्नी वही है जो पती के पहले अग्रशर होकर के चाहे धर्म का काम हो या मानवता का काम हो पती के आगे तयार हो जाए